हे गाइस, कैसे हो आप सब? तो आज मैं ला रही हूँ Flash Season 2 का एपिसोड थर्ड, जिसकी शुरुआत होती है Barry के लैब से, जहाँ वो कोई टेस्ट कर रहा होता है। तब उसे आयरिस का कॉल आता है और अब आयरिस बताती है कि वो अपने न्यूज़ चैनल के लिए एक स्ट्रिंग ऑपरेशन कर रही है, पर वहाँ मौजूद गुंडों ने आयरिस को देख लिया है और वो उस पर अब फायरिंग कर रहे हैं। तब Barry तुरंत Flash बनकर आयरिस को उस जगह से बचा लेता है, साथ ही उन मुजरिमों को भी पुलिस के हवाले कर देता है। तो वहीं अब आगे की सीन में हम सभी को स्टार लैब के बेसमेंट में इकट्ठा देख पाते हैं, क्योंकि पिछले एपिसोड के अनुसार उन सभी को मालूम पड़ गई थी कि शहर में जितने भी ब्रिज यानी वार्म होल मौजूद है उनमें से सबसे बड़ा वाला ब्रिज स्टार लैब के इसी बेसमेंट में है। तब Barry उसमें जाने की कोशिश करता है पर वो उसमें जा नहीं पाता। तब जे बोलता है, ये ब्रिज अभी स्टेबलाइज नहीं है, इसके अंदर जाने के लिए तुम्हें अपने स्पीड को और भी कई गुना बढ़ाना होगा। चूँकि जूम अभी Barry से कई गुना तेज भाग सकता है, इसलिए वो इन ब्रिज को अभी आसानी से इस्तेमाल कर अपने आदमियों को यहाँ लाने में सफल हो पा रहा है। तो वही जे बताता है, हमें इसे स्टेबलाइज करना होगा ताकि मैं अपनी दुनिया यानी अर्थ टू पर जा सकूं। अब आगे हमें जीटर कैफे में दिखाया जाता है, जो कि पहले की तरह ही अब शुरू हो चुका है, जहां Barry, सिस्को, कैथलीन और आयरिस कॉफ़ी को एंजॉय कर रहे होते हैं कि तभी वहां लीशा आती है और बोलती है, मेरे भाई Snart को किसी ने किडनैप कर लिया है, तो तुम लोग क्या प्लीज़ मेरी बात Flash के साथ करवा सकते हो ताकि हम सब मिलकर एक साथ मेरे भाई को ढूंढ सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ Lisa को अभी ये नहीं मालूम थी कि Barry ही Flash है, क्योंकि Snart ने भी अभी अपनी बहन तक को भी Barry की सच्चाई नहीं बताई थी। तो वही अगले सीन में हम सभी को स्टार लैब में देख पाते हैं, जहां Barry Flash बनकर Lisa से बात करता है और उसे बोलता है, तुम हर वक्त झूठ ही बोलती हो, मैं कैसे तुम पर यकीन करूं। जवाब में Lisa बताती है, हाँ हमने हर वक्त सिर्फ अपना फ़ायदा ही देखा है, पर अगर तुम इस बात को याद करो तो पिछली बार यानी कि सीजन वन के एपिसोड 22 में अगर Snart चाहता तो तुम्हें मार सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। अब तुम्हारी बारी है Flash, प्लीज़ मेरे भाई को ढूंढने में मदद करो। तब Barry Lisa से किडनैपिंग वाली पूरी बात पूछता है, तो Lisa बताती है, मिक, Snart और मैं सड़क पे साथ में खड़े थे, तभी एक गाड़ी आई और सिर्फ Snart को लेकर वहां से चली गई। अब आगे सिस्को Snart की कोल्ड गन को ट्रैक करके Snart का पता लगा लेता है, जिसके तुरंत बाद ही Flash Snart के पास पहुंचता है तो बिल्कुल सही सलामत होता है और कुछ पेपर वर्क कर रहा होता है। और जैसे वो Barry को देखता है उस पर अपनी कोल्ड गन से शूट करके वही उसे फ्रीज कर देता है और उसके बाद अपने पिता ल्यूइस के साथ वहां से चला जाता है। जिसके बाद की अब सबसे पहले सिस्को Barry के सूट को थर्मल पावर से हीट करके उस सारी बर्फ को पिघला देता है, जिसके बाद कि अब उससे आज़ाद होकर Barry गुस्से में वापस स्टार लैब आता है और Lisa पर चिल्लाता है, तुम्हारा भाई तो बिल्कुल सही सलामत अपने पिता के साथ मजे कर रहा है, तुमने जानबूझकर मुझे मरने के लिए वहां भेजा था।
तब Lisa बोलती है, ये नामुमकिन है, मेरा भाई उस घटिया इंसान के साथ काम ही नहीं कर सकता, जरूर कोई बड़ी मजबूरी होगी मेरे भाई की जो वो खुल के तुम्हें बता नहीं पाया होगा। अब आगे Lisa देखती है कि अब कोई भी उसकी बातों पर भरोसा नहीं कर रहा है। तब Lisa अपने चेस्ट पर अपने पिता के दांतों के निशान को दिखाते हुए बोलती है, मेरा बाप इस दुनिया का सबसे घटिया इंसान है, बचपन में उसने मेरे साथ कई बार जबरदस्ती करी है, जिसके बाद कि मैं और मेरे भाई उससे अलग रहने लगे, साथ में चोरियां करके अपना घर चलाते हैं। साथ ही बचपन से अब तक Snart ने मेरा अच्छे से ख्याल रखा है और अब जबकि वो मुसीबत में है, मैं उसे ल्यूस से बचा कर ही रहूंगी। जिसे सुनकर कि अब सभी Lisa की मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ हम जोए को देखते हैं जो आयरिस से मिलने उसके ऑफिस में आता है ताकि वो उसकी माँ फ्रेंचिन के जिंदा होने की खबर दे सके। तभी लिंडा आकर आयरिस को बधाई देते हुए बोलती है, तुम्हारा स्ट्रिंग ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा, फ्रंट पेज पर तुम्हारा ही नाम छपा है। तब आयरिस को इतना खुश देखकर जोए उसे बिना कुछ बताए लौट जाता है। अब आगे Barry Snart को डिनर पर बुलाकर उससे जानने की कोशिश करता है कि आखिर उसके साथ चल क्या रहा है। तब Snart Barry से अपनी नजरें चुराए बिना कुछ बोले वहां से चला जाता है। तो ही उसी रात जोए Barry से आयरिस की माँ के जिंदा होने की बात बताता है। साथ ही जोए बताता है चूंकि फ्रेंचिन एक ड्रंक एडिक्टेड महिला थी, वो आयरिस का अच्छे से ख्याल नहीं रख पाती थी, साथ ही वो हमसे छुटकारा पाकर अपनी आज़ादी भरा जिंदगी गुजारना चाहती थी, जिसके बाद कि वो एक दिन चली गई और आज 20 सालों बाद वापस लौटकर आयरिस से मिलना चाहती है। मैं आयरिस से इस बारे में कैसे बात करूँ समझ में नहीं आ रहा है। तब Barry जोई को सजेस्ट करता है कि उसे आयरिस से सब सच बता देना चाहिए। और अब आगे हम Snart और उसके पिता ल्यूस को एक और शख्स के साथ प्लान बनाते देख पाते हैं, जहां वे डायमंड को चुराने की बातें कर रहे होते हैं। तब वहां मौजूद दूसरा शख्स Snart पर चिल्लाते हुए उसकी बेइज्जती करता है। तभी हम देखते हैं ल्यूस एक रिमोट निकालता है और उसे दबा देता है, जिससे कि उस दूसरे शख्स का सर वहीं पे ब्लास्ट कर जाता है। अब अगले दिन मर्डर की खबर मिलते ही जोए, Barry और पैटी वहां पहुंचते हैं, जहां की छानबीन कर उन्हें पता चलता है कि ये काम ल्यूस का ही है। अब लाश के उड़े सर को देखकर Barry बोलता है, पहले भी ल्यूस ने कई आदमियों को इसी तरीके से मारा है, ऐसा हो सकता है कि ल्यूस ने Lisa के शरीर में भी कहीं बम को फिट कर रखा होगा और Snart से ब्लैकमेल कर उसे कोई काम करवा रहा है। तो ही अब इस बात को कंफर्म करने के लिए Barry सबसे पहले स्टार लैब आकर Lisa के बॉडी का स्कैन करवाता है। तब उसका शक यकीन में बदल जाता है, क्योंकि यहाँ सच में ल्यूस ने Lisa के शरीर में बम को डाल रखा था। तो अब आगे वही स्टार लैब के बेसमेंट में हम जे को देखते हैं, जो कि ब्रिज को स्टेबलाइज करने में लगा है। तो वहीं कैथलीन भी उसकी मदद करने के लिए पहुंचती है और अब हम देख पाते हैं यहाँ की जे और कैथलीन के बीच बॉन्डिंग अच्छी होते जा रही है। तो दूसरी तरफ डिटेक्टिव जोए भी हिम्मत करके आयरिस को फ्रेंचिन की सारी सच्चाई को बता देता है, जहां आयरिस भावुक होते हुए अपनी मां से मिलने के लिए तैयार हो जाती है। अब अगले दिन Barry अपनी टीम के साथ डिस्कशन करता है और बोलता है कि ल्यूस ने जिस शख्स को मारा था वो एक हैकर था।
इस बार मैं हैकर बन के उसके टीम में शामिल हो जाऊंगा और Snart को लुइस के चंगुल से निकाल लूंगा। जिसके बाद कि Barry Snart के पास जाता है और लुइस को बताता है कि वो Snart का पुराना दोस्त है जिसे कि ट्रैकिंग आती है, जिस पर यहाँ Snart भी Barry की बातों में हाँ में हाँ मिला देता है, क्योंकि यहाँ चुपके से Barry पहले ही Snart को बता चुका था कि उसे पता है कि वो अपनी बहन के खातिर लुइस के साथ दे रहा है और Barry यहाँ Snart की मदद करने के लिए ही आया है। अब आगे लुइस के प्लान के अनुसार वे डायमंड चुराने वाली जगह पे प्लम्बर का रूप लेकर पहुंचते हैं। तो अब आगे मिली एक लॉक गेट को Barry छुप कर सबसे अपने सुपर स्पीड से सारे कोड को ट्राई करते हुए आखिरकार उस गेट को खोल देता है। अब आप सोच रहे होंगे कि Barry ये सब क्यों कर रहा है, तो फ्रेंड्स Barry के प्लान के अनुसार जब तक कि सिस्को Lisa के शरीर से बॉम्ब को निकाल नहीं देता है वो लुइस को नहीं मार सकता था, क्योंकि उस बम का रिमोट अभी भी लुइस के पास ही था। तो अब आगे जैसे ही Barry उस गेट को खोल देता है, लुइस उसे गोली मार देता है और आगे बढ़ जाता है। तो अब हम देखते हैं Barry अपने सुपर स्पीड से गोली को अपने हाथ में पकड़ लेता है और मरने की नाटक करता है। जिसके कुछ देर बाद ही सिस्को Barry को बताता है कि उसने Lisa के शरीर से बॉम्ब को निकाल दिया है। तब Barry लुइस के पीछे Flash बनकर पहुंचता है और Snart को बताता है कि Lisa अब खतरे से बाहर है, उसके शरीर से बॉम्ब को निकाल दिया गया है। जिसे सुनते ही अब Snart बिना एक क्षण को गवाए अपने पिता लुइस को शूट करके मार देता है, जैसे मानो वो इस दिन का कब से इंतजार कर रहा था। जिसके बाद Barry अब यहाँ एक बार फिर से Snart को लाकर जेल में डाल देता है। तब Snart बोलता है मैं जल्दी यहाँ से फिर भाग जाऊंगा, जिस पर मुस्कुराता हुआ Barry वहाँ से फिर चला जाता है। और अब आगे हम Lisa और सिस्को को देख पाते हैं, जहां Lisa सिस्को को शुक्रिया बोल उसे किस करके वहां से चली जाती है। तो दूसरी तरफ स्टार लैब के बेसमेंट में हम देखते हैं जे ब्रिज को अब स्टेबलाइज कर चुका है और अपनी पृथ्वी पर लौटने की बात करता है। तब Barry की टीम जे से रिक्वेस्ट करती है कि जब तक कि अब वे जूम को पकड़ न ले वो यही सेंट्रल सिटी के स्टार लैब में ही रहे। तब जे कैथलीन को देखते हुए यहाँ रहने के लिए तैयार हो जाता है कि तभी अब हमारी नज़र प्रोफेसर आइंस्टीन पे जाती है, जिसका कि बार बार अब बीपी लो हो रहा था। साथ ही अचानक से उसके शरीर में फायर स्टॉर्म जैसी आग निकलने लगती है, जिसके साथ ही वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। तो ही अब हम व्यूअर्स को ये पता चलता है कि रॉनी के बिना प्रोफेसर आइंस्टीन का शरीर अब कमज़ोर होने लगा है, जल्द ही उसे अगर कोई पार्टनर नहीं मिला तो वो मर सकता है। तो ही अब बेहोश प्रोफेसर आइंस्टीन को लेकर सभी ऊपर जाता है। तो ही अब हम इस ब्रिज को देख पाते हैं जिसके अंदर से कि डॉक्टर हैरिसन बेल बाहर निकलता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और साथ ही फ्रेंड जो लोग भी Flash सीरीज को बांग्ला में देखने के लिए इंटरेस्टेड है उन सब के लिए हमने इस सीरीज को बांग्ला में भी डब किया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप वहां से उसे चेक करके हमारे उस वाले चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.